शिरी गड़ेशाय नमाने मश्कार में तरूस आगत करती हो मैं आप सभी का आपके अपनी चैनल ग्यान गंगा में शुरू करते हैं आज का पंचांग आज यानी 14 अपरेल 2020 दिन मंगलवार लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है और अभी तक आपने से सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रति दिन पंचांग की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें आप में बेल आइकन को प्रेस कर दे तक कि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कूल न भूले तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो मा है बैश्राक, पक्ष है कृष्ण, तिथी है सप्तमी जो दोपै चार बज कर ग्यारा मिनट तक रहेगी उसके बाद अश्टमी तिथी लग जाएगी वार है मंगल वार दिली समय ने सार अगर सूर्य चंद्वा के स्तिती देखे तो सूर्य अदे होगा सुबह 5 बज कर 56 मिनट पर और सुर्यास्त होगा शाम के 6 बज कर 46 मिनट पर चंद्रुदय होगा 15 अप्रैल की सुबह 1 बच कर 26 मिनट पर और चंद्रास्थ होगा सुबह 11 बच कर 5 मिनट पर आज ये नक्षत है पूर्वाशान जो की शाम के 7 बच कर 41 मिनट तक रहेगा उसके बाद उत्रासान नक्षत लग जाएगा योग है शिव जो शाम के 6 बच कर 3 मिनट तक रहेगा उसके बाद सिद्धी योग लग जाएगा प्रथम कराण है बव जो दोपय 4 बच कर 11 मिनट तक रहेगा दुतिय कराण है बालव जो 15 अप्रैल की सुबह 4 बच कर 25 मिनट तक रहेगा सूरे रहेंगे मेश राशी में, चंदमा रहेंगे धनू राशी में 15 अपरैल की सुबह एक बच का 58 मिनर तक उसके बाद चंदमा मका राशी में चले जाएंगे सूरे नक्षत रहे अश्वनी आज का दिशा सूल है उत्तर दिशा, इसलिए यात्रा पर जाने से पहले घर से गुड़ खा कर निकले, राहों का वास रहेगा पश्यम दिशा में आज के शुब मोरत इस पकार रहेंगे अविजीत मोरत है सुबह 11 बच का 56 मिनर से 12 बच का 47 मिनर तक अमरित काल है दोपर 2 बच का 45 मिनर से 4 बच का 24 मिनर तक रवी योग है सुबह 5 बच का 56 मिनर से 7 बच का 41 मिनर तक विजाय योग है दोपर 2 बच का 30 मिनर से 3 बच का 21 मिनर तक आज के अश्व मोरत इस प्रकार रहेंगे राहु काल है दोपैर तीन बच कर चौतिस मिनट से पांच बच कर दस मिनट तक यमगंड है सुबह नौ बच कर नौ मिनट से दस बच कर पैतालिस मिनट तक आज के ब्रत एवं तेवहार में आज है कालाश्टमी डॉक्टर अमबेट कर जैनती और विहाग भी हूँ जो की असम में मनाया जाता है आज के शुबकारियों में आज विवा एवं भूमी पूजन के लिए शुबमोरत है तो ये थी जानकारी आज के पंचांग की मेरे वीडियो में अंततक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ